सुप्रभात कक्षा तीसरी के विद्यार्थियों, आज हम हिंदी साहित्य में अपना अगला पाठ पढ़ेंगे। तो हमारा अगला पाठ है, पांचवा पाठ है जो, उसका शीर्षक है बहादुर बित्तो। तो पहले हम जान लेते हैं कि बहादुर का मतलब क्या होता है या उसका अर्थ क्या होता है। तो बहादुर का मतलब होता है साहसी, निडर, दिलेर, ऐसा साहसपूर्ण काम या वीरतापूर्ण काम, ठीक है। तो इसमें जो ये एक पंजाबी लोक कथा है, इसमें जो किसान की बीबी है वो बहुत बहादुर है, साहसी है, निडर है, ठीक है। तो उसने कैसे अपना साहस का परिचय दिया, अपनी बुद्धि का परिचय दिया, कैसे उसने सूझबूझ से शेर को भगाया, ये सब हम इस कहानी में पढ़ेंगे। तो हमारा पांचवा पाठ है जिसका शीर्षक है बहादुर बित्तो, जो एक पंजाबी लोक कथा है, ठीक है। एक किसान था, उसकी बीबी का नाम था बित्तो। मैंने बताया आपको ना अभी कि बित्तो जो थी वो किसान की बीबी थी और वो बहुत बहादुर थी। एक दिन किसान ने बित्तो से कहा, सुबह जब मैं खेत में हल चला रहा था तो एक शेर ने आकर कहा, किसान किसान अपना बैल मुझे दे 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 वरना मैं तुझे खा जाऊंगा। बित्तो ने उससे पूछा, तूने क्या जवाब दिया? तो किसान ने कहा, मैंने कहा तू यहीं रुक, मैं घर जाकर अपनी गाय ले आता हूँ। अगर तू बैल खा लेगा तो हम लोग तो भूखों मर जाएंगे, ठीक है। तो बैल खा लेगा, हम बैल किस काम आते हैं? बैल जो है वो खेत को जोतने के काम आते हैं। जब किसान जो होता है वो खेत जोतता है, फिर उसके बाद वो फसल लगाता है, फिर उसमें अन्न होता है, ठीक है, फिर वो अन्न किसान का परिवार खाता है। तो इसीलिए वो कह रहा है कि यदि वो बैल खा लेगा शेर तो वो भूखों मर जाएंगे, ठीक है। यह सुनकर बित्तो को बहुत गुस्सा आया। उसने किसान को फटकारा, फटकारा मतलब उसको डांटा, ठीक है, फटकारा उसको। घर की गाय शेर को खिलाते तुम्हें शर्म नहीं आती? अगर गाय चली गई तो घर में ना दूध ना लस्सी, बच्चे रोटी किस चीज़ के साथ खाएंगे? क्योंकि आप सब जानते हैं कि जो दूध होता है उसमें बहुत पोषण होता है और बच्चे जो हैं उसको बहुत, बच्चों के लिए वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है और बच्चे उसे बहुत उसके साथ रोटी खाते हैं, उसको अच्छा मान, उसको उस उनकी मनपसंद चीज़ होती है दूध, ठीक है। तो इसीलिए बित्तो क्या कह रही है, उस किसान को फटकार रही है, उस पर गुस्सा कर रही है। बित्तो को एक तरकीब सूझी, तरकीब का मतलब एक योजना सूझी, एक उसे उपाय आया, ठीक है।
उसने कहा, तुम फौरन खेत में जाकर शेर से कहो कि मेरी बित्तो तुम्हारे खाने के लिए एक घोड़ा लेकर आ रही है। किसान डरता डरता शेर के पास गया। उसने कहा, शेर राजा, हमारी गाय तो बड़ी मरियल है। मरियल मतलब कमज़ोर सी है, पतली सी है। उससे तुम्हारा क्या बनेगा? उससे तुम्हारा क्या बनेगा? मतलब वो शेर तो उसका जो खाना होता है, क्योंकि उसका शरीर भी बहुत बड़ा होता है तो उसका जो खाना होता है वो भी बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है। तो इसीलिए वो कह रहा है कि जो मेरी गाय वो तो मरियल सी है, कमज़ोर सी है तो तुम्हारा उससे तो पेट भी नहीं भरेगा। तो इसीलिए जो मेरी बीबी है वो अभी तुम्हारे लिए एक मोटा ताज़ा घोड़ा लेकर आ रही है। ठीक है, आगे की कहानी हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे। आप इसके कठिन शब्द अपनी नोटबुक पे लिखेंगे।